Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज की इस वीडियो में आपको नेक पर एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। अगर आपको डिज़ाइन बनाना बिल्कुल भी नहीं आता तो भी आप इसको बनाकर रेडी कर सकते हैं। इस वीडियो में मैंने आपको फुल डिटेल के साथ इस डिज़ाइन को बनाना बताया है। डिज़ाइन के लिए हम किस तरह का मटेरियल यूज करेंगे वो तो हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले हम फैब्रिक देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो फैब्रिक लिया है मैंने वो सिल्क का लिया है। ये कड़क भी नहीं है और सॉफ्ट भी नहीं है, काफ़ी अच्छा फैब्रिक आता है। तो कुर्ती की कटिंग मैंने यहाँ पर कर ली है। जिस तरह का आपका मेजरमेंट हो उसी के अकॉर्डिंग हम कटिंग कर लेंगे। नेक की जो डीप रखी है मैंने वो चार इंच पे रखी है एंड विड्थ रखी है वो साढ़े तीन इंच पे रखी है। नेक को मैंने यहाँ पर बनाकर रेडी कर लिया। अभी हम जो भी नेक पर डिज़ाइन बनाएंगे उसका शेप देंगे। तो सबसे पहले हमें कुर्ती का सेंटर ले लेना है। मैंने यहाँ पर कुर्ती का सेंटर लिया हुआ है। सेंटर पे हमें एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इस लाइन की लेंथ मैंने छः इंच पे रखी है। तो छः इंच पर हम सेंटर पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे पेन की हेल्प से। उसके बाद इन सभी लाइनों में जो गैप रखूँगी मैं वो आधे आधे इंच का गैप रखूँगी। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर आधे आधे इंच का मार्क लगा देना है। इस तरह इनके बीच में जो गैप रखा है मैंने वो आधे आधे इंच का रखा है। तो आधे इंच पर हम सभी में यहाँ पर मार्क लगा देंगे। जितने भी यहाँ पर हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर आधे इंच की दूरी पर मार्क लगा देंगे। हमने जो सेंटर वाली लाइन ड्रॉ की थी उसके पास में हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो जहाँ पर हमने आधे इंच पर मार्क लगाया है वहाँ से लाइन को ड्रॉ करना स्टार्ट करेंगे। पहली लाइन की लेंथ हमने छः इंच पर रखी थी, दूसरी लाइन की लेंथ हम साढ़े पाँच इंच पर रखेंगे और तीसरी लाइन की लेंथ हम पाँच इंच पे रखेंगे, चौथी लाइन की लेंथ हम साढ़े चार इंच पे रखेंगे और पांचवी लाइन की लेंथ हम चार इंच पे रखेंगे और छठी लाइन की लेंथ हम साढ़े तीन इंच पे रखेंगे, सातवीं लाइन की लेंथ हम तीन इंच पे रखेंगे और आठवीं लाइन की लेंथ हम ढाई इंच पे रखेंगे। तो जितने भी यहाँ पर लाइन हम ड्रॉ करते जाएंगे उन सभी लाइनों की हमें आधा आधा इंच घटाते जाना है। जैसे पहले लाइन की लेंथ मैंने छः इंच पे रखी थी, दूसरी लाइन की लेंथ मैंने साढ़े पाँच इंच की रख ली, तीसरी की पाँच इंच रख ली, चौथी की साढ़े चार इंच रख ली और पाँचवीं की चार इंच रख ली। तो इस तरह हमें जितनी भी लाइन ड्रॉ करनी है उनमें हमें आधे आधे इंच की लेंथ घटाते जानी है। इस तरह से ढाई इंच पे रख लेंगे, फिर दो इंच पे रख लेंगे। तो आधे आधे इंच की लेंथ हमें यहाँ पर घटाते जानी है। आप चाहें ना तो यहाँ पर सीधी लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं, बट उसका लुक काफ़ी अच्छा नहीं आएगा। अगर इस तरह से डिज़ाइन हम बनाएंगे तो इसका लुक काफ़ी अच्छा आएगा।
ये ऐसे मैंने इनको ड्रॉ किया है। लेंथ आप मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ। अगर आपको ऐसे नहीं दिख रहा है तो मैं यहाँ पर एडिट करते समय यहाँ पर ड्रॉ कर लूँगी, मार्क ड्रॉ कर दूँगी, उसकी हेल्प से आप देख सकते हैं। एक साइड को मैंने रेडी कर लिया, सेंटर की जो एक साइड हमारी उसको मैंने रेडी कर लिया एंड उसी के अकॉर्डिंग सेंटर से तो दूसरी साइड हमारी उसको हम रेडी करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर आधे आधे इंच का मार्क लगाएंगे, आधे इंच का हम यहाँ पर गैप छोड़ेंगे एंड आधे इंच का मार्क लगाने के बाद उसी तरह से हम लाइन ड्रॉ करेंगे। सेंटर वाली लाइन हमारी छः इंच पर है तो सेकंड वाली लाइन हम सेंटर से साढ़े पाँच इंच पर रखेंगे। फिर दूसरी लाइन हम पाँच इंच पर रखेंगे, फिर दूसरी लाइन हम ऐसे पाँच इंच पे रख लेंगे, फिर तीसरी लाइन हम साढ़े चार इंच पे रख लेंगे। जैसे हमने एक साइड को रेडी किया था उसी के अकॉर्डिंग दूसरी साइड को भी हम रेडी कर लेंगे। सो आप देख सकते हैं मैंने सेंटर से दोनों साइडों को रेडी कर लिया। लाइन को आपको ध्यान में रखना है, बराबर में आनी चाहिए वरना लुक अच्छा नहीं आएगा। उसके बाद इसमें जो हम मटेरियल यूज करेंगे वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो मैंने यहाँ पर ये स्टोन वाली लेस ली है। इस लेस का लुक काफ़ी अच्छा आता है डिज़ाइनों में। यह लेस आजकल ट्रेंडिंग में भी बहुत है। तो आप देख सकते हैं मैंने ये स्टोन वाली लेस यूज में ली है। मैं आपको पास में दिखा देती हूँ। ये लेस वेट में भी काफ़ी आती है और इसका लुक भी काफ़ी अच्छा आता है। तो सबसे पहले हम सेंटर पे फैब्रिक ग्लू की हेल्प से इसको हमें अटैच करना है। जितने भी लाइन ड्रॉ की है हमने उन सभी पे हम सबसे पहले फैब्रिक ग्लू लगाएंगे। इस तरह से फैब्रिक ग्लू लगा देंगे। फैब्रिक ग्लू धोने से भी नहीं उतरेगा, बस आपको दो तीन दिन इसको सूखने देना है। लेस को इसके अंदर अटैच करेंगे तो जैसे मैंने फैब्रिक ग्लू लगाया है उसके ऊपर हम लेस को रख देंगे। जितनी लेंथ हमने लाइन की ली है उतनी ही लेंथ हमें इस लेस की लेनी है। तो अपने लाइन के अकॉर्डिंग लेस को हमें इस तरह रखते जाना है और मेजर करते हुए इसकी कटिंग कर लेनी है। तो मैं यहाँ पर मेजर कर रही हूँ कितनी लेस हमें चाहिए एक लाइन के लिए, उसी के अकॉर्डिंग मैं मेजर कर रही हूँ और कटिंग कर रही हूँ। उसके बाद हम फैब्रिक ग्लू के ऊपर लेस को इस तरह रख देंगे। कुछ सीधा रखना है आपको, थोड़ा लेस को टाइट पकड़ते हुए इसके ऊपर रखते जाना है ऐसे और अटैच कर देना है। तो अभी देखिए मैंने यहाँ पर लेस को अटैच कर लिया है, काफ़ी दूर में लेस को अटैच कर लिया। काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है इसका, मुझे इसका लुक काफ़ी अच्छा लग रहा है। एंड इसकी खास बात यह है कि अगर आपको स्टिचिंग भी नहीं आती है तो भी आप इस डिज़ाइन को बनाकर रेडी कर सकते हैं।
अगर आपकी कोई सिंपल कुर्ती है, उसको अगर आप अच्छा लुक देना चाहते हैं तो इस डिज़ाइन से आप उसको अच्छा लुक दे सकते हैं। सिंपल कुर्ती में आपका लुक ये काफ़ी अच्छा आएगा। तो इस तरह से हमें लेस को रखते जाना है और अटैच कर देना है। इसमें हमें कहीं पे भी सिलाई नहीं लगानी पड़ती है, सिर्फ फैब्रिक ग्लू की हेल्प से इनको हमें अटैच करना है। यहाँ पर मैंने एक साइड को रेडी कर लिया है। उसके बाद उंगलियों की हेल्प से इनमें हम दबाव देंगे, इनको अच्छे से नीचे की तरफ प्रेशर डालते हुए अटैच कर लेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो एक साइड को मैंने पूरी तरह रेडी कर लिया, उसके बाद हम दूसरी साइड को रेडी करेंगे। तो बस उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम फैब्रिक ग्लू लगाएंगे लाइन के ऊपर। इस तरह से हमें दूसरी साइड को भी रेडी कर लेना है। एंड अभी आप देखिए मैंने नीचे की तरफ बीड्स अटैच किए हैं, तो इनको अभी मैंने अटैच नहीं किए, मैं आपको लुक दिखा रही हूँ, काफ़ी अच्छा लुक आएगा। जहाँ पर हमने लेस को अटैच किया है उसके एंड में हमें फैब्रिक ग्लू लगाना है। एंड फैब्रिक ग्लू लगाने के बाद इसके ऊपर हम बीड्स को अटैच कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर कोई स्टोन भी अटैच कर सकते हैं या फिर मिरर भी अटैच कर सकते हैं। एक दो दिन इनको सूखने देना है, पानी में नहीं भिगोना है। इसकी पकड़ जो है वो काफ़ी अच्छी आती है, मैंने काफ़ी ड्रेसों में इनको इसको यूज किया है। सो इस तरह हमें दोनों साइड को रेडी कर लेना है। एंड सेंटर पे हमने जो फैब्रिक लटकन यूज किया है, जो इसी फैब्रिक में से है, तो उसका लुक काफ़ी अच्छा आ रहा है। तीन बीड्स मैंने इसके अंदर अटैच कर दिए। सेंटर को आपको थोड़ा हैवी बना देना है। सो रॉन्ग साइड की तरफ मैं आपको दिखा देती हूँ। रॉन्ग साइड में आपको क्या करना है, इस पट्टे को हमें इस तरह फोल्ड करना है और इस पर हैंड स्टिच कर देना है। यहाँ पर मैंने हैंड स्टिच वाला नेक बनाया है क्योंकि इस पर वैसे सिलाई मशीन नहीं चलेगी, क्योंकि इस पर हमने डिज़ाइन बनाई है। आप चाहें तो इस लुक को कुर्ती के बॉटम में भी रेडी कर सकते हैं या फिर बाजुओं में भी रेडी कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है। सो फेस्टिवल भी आ रहा है, उसके लिए भी इस डिज़ाइन को आप बनाकर अपने लिए रेडी कर सकते हैं। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही।